How to remove link device from WhatsApp. So basically आज मैं आप लोग बताऊंगा कि आप लिंक डिवाइस जो है वो WhatsApp से कैसे लाइक रिमूव कर सकते हैं। सो आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि असल में आप लोगों ने ये कैसे फाइंड करना है। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास एक नंबर है जो कि दो डिवाइसेज में चल रहा है। तो आप लोगों ने प्राइमरी फ़ोन से जो है वो दूसरा डिवाइस जो है वो कैसे रिमूव करना है। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है कि जो आप लोग का प्राइमरी डिवाइस होगा आप लोगों ने उनके three-dot पे क्लिक करना है। जैसे आप three-dot पे क्लिक करेंगे तो बेसिकली मेरे पास अब बिजनेस WhatsApp है। आपके पास अगर सिंपल WhatsApp हुआ तो वहां पे भी आप लोग को एक लिंक डिवाइस का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे आप लिंक डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो आप लोग को WhatsApp ये शो कराएगा कि असल में आपका ये WhatsApp जो है वो किस डिवाइस में लाइक रन हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास एक और मोबाइल है और एक सैमसंग है जो कि बेसिकली ये बता रहा है जो कि इसमें चल रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास सैमसंग डिवाइस है। तो मैं अब इसको लाइक रिमूव करना चाहता हूँ। आप लोगों ने क्या करना है कि सिंपल सा आप लोगों ने यहाँ पे टैप करना है। जैसे आप टैप करेंगे तो आप लोगों ने यहाँ three-dot पे क्लिक करना है और जैसे आप three-dot पे क्लिक करेंगे तो आप लोग को यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा रिमूव डिवाइस का। तो सिंपल सा आप लोगों ने यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे आप रिमूव डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो आप इजीली इनको रिमूव कर पाएंगे। सो यहाँ पे जैसे मैं आप लोग को बता दूं तो यहाँ पे आप लोगों ने जैसे रिमूव पे क्लिक करेंगे तो बेसिकली ये डिवाइस आपका Log Out हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये खुद ब खुद Log Out हो गया है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे फिर जो है इनको खोलना चाहूँ तो आप लोग को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कि आपने ये रिमूव कर दिया है। तो आप इजीली अपने WhatsApp को दूसरे डिवाइस से इस तरह जो है वो रिमूव कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। सिंपल सा था, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल भी सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले दिनों में आपको और मोबाइल एंड टेक्नोलॉजी के tips and tricks daily basis पे यूट्यूब में मिलते रहें। शुक्रिया।